आखिरकार SSC CHSL ने पैटर्न बदल ही दिया, तो इस पैटर्न में क्या चेंज हुआ है आज के इस सेशन में हम लोग जानेंगे। चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम लोग यहां पर बात कर लेते हैं कि आप लोग SSC CHSL का फॉर्म कब से कब तक भर सकते हो। अगर ऑनलाइन एप्लीकेशन के बारे में बात करें, जिसे आप लोग 6 दिसंबर से 4 जनवरी तक भर सकते हो और 4 जनवरी तक रात के 11 बजे तक आपकी वेबसाइट ओपन रहेगी, ठीक है। साथ ही साथ अगर हम लोग यहाँ पे देखें, यहाँ पे टीयर वन का टेंटेटिव एग्जाम शेड्यूल भी दे दिया है कि आपका फरवरी और मार्च में आप लोगों का पेपर कराया जाएगा SSC के द्वारा। अब इसके बाद हम लोग यहां पर देखेंगे कि टीयर वन में क्या चेंज है, टीयर टू में क्या चेंज है। यानी कि सबसे पहले हम लोग यहां पे बात कर लेते हैं टीयर वन के बारे में। टीयर वन में बेटा यहां पर कोई भी चेंज आप लोगों का नहीं है। टीयर वन में कोई भी चेंज आप लोगों का यहां पर नहीं है, यानी कि टीयर वन का पैटर्न वही है जो लास्ट ईयर या अब तक था, नो चेंज। यानी हम लोग अगर यहाँ पे बात करें, इसमें English लैंग्वेज आप लोगों की आएगी 25 क्वेश्चन 50 नंबर के, एक क्वेश्चन 2 नंबर का। जनरल इंटेलिजेंस यानी Reasoning की अगर हम लोग बात करें तो 25 क्वेश्चन 50 नंबर, एक क्वेश्चन 2 नंबर। अगर हम लोग यहाँ पे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बात करें तो 25 क्वेश्चन 50 नंबर। अगर जनरल अवेयरनेस के बारे में बात करें तो 25 क्वेश्चन 50 नंबर। एक चीज का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, यहां पर जो इस बार आपको दिया गया है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में कि केवल बेसिक अर्थमेटिक स्किल आएगी, ये आपके नोटिफिकेशन में गलत लिखा गया है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि केवल अर्थमेटिक आपसे पूछा जाएगा। आपका टीयर वन में मैथ्स का कंप्लीट सिलेबस आएगा और जब टीयर वन का सिलेबस भी मैं आपको अभी दिखाऊंगा कि सिलेबस में आपका क्या-क्या है, ठीक है ना। तो यानी कि टोटल आप लोगों का 100 क्वेश्चंस बनते हैं यहां पर, और ये 100 क्वेश्चंस आपके कितने नंबर के बनते हैं, 200 मार्क्स के बनते हैं। तो 200 मार्क्स में से आपकी मेरिट बनेगी। साथ ही साथ जो सबसे बड़ा चेंज यहां पर हुआ है, सुन लीजिएगा ध्यान से, टीयर वन आप लोगों का क्वालिफाइंग कर दिया गया है। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना, टीयर वन आप लोगों का क्वालिफाइंग कर दिया गया है। यानी कि जो बच्चा टीयर वन को क्वालिफाइंग करेगा वो जाएगा आपका टीयर टू में, ठीक है ना। इसके आधार पर आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला बेटा। साथ ही साथ दूसरा जो बड़ा चेंज है वो यह है कि यहां पर सेक्शनल कट ऑफ भी कर दी गई है। जी हां, बिल्कुल सही सुना। और सेक्शनल कट ऑफ क्या रहने वाली है आप लोगों की, जनरल कैटेगरी की बात करूं तो 30% प्रत्येक सेक्शन में मार्क्स लाने जरूरी है। अगर मैं यहां पर ओबीसी की बात करूं और ईडब्ल्यूएस की बात करूं, ईडब्ल्यूएस की यानी कि 25% मार्क्स लाने जरूरी है। अगर मैं यहां पर एससी और एसटी की बात करूं या अदर कैटेगरी के बारे में बात करूं तो 20% मार्क्स लाने जरूरी है। क्लियर बेटा?
साथ ही साथ अगर निगेटिव मार्किंग के बारे में मैं यहाँ पे बात करूं तो यहां पर 0.50 निगेटिव मार्किंग होगी, यानी सही आंसर के लिए दो नंबर और गलत आंसर देने पर 0.50 मार्क्स कट कर लिए जाएंगे। तो दैट मींस कि वन बाई फोर्थ आप लोगों की निगेटिव मार्किंग है यहां पर। इस बात को मैं इस तरीके से भी कह सकता हूं, ठीक है ना। ये आपका टीयर वन का कंप्लीट पैटर्न है। अब जो टीयर वन के चार सब्जेक्ट दे रखे हैं आपको, इनका सिलेबस क्या है ये भी देख लेते हैं एक बार यहाँ पे। चलिए, तो सिलेबस के बारे में अगर मैं यहां पर बात करूं, जैसा कि आप लोगों को दिख रहा है English लैंग्वेज, English लैंग्वेज के सिलेबस में कोई भी चेंज नहीं है। जो अब तक SSC CHSL में आता था वही सिलेबस इसका है, और ये सेम सिलेबस आपका सीजीएल का भी है बेटा। सीजीएल सीएचएसएल टीयर वन में नो चेंज, ठीक है ना, ना ही सिलेबस में चेंज। Reasoning का भी आप लोगों का सेम सिलेबस है, कोई भी चेंज आप लोगों का यहां पर नहीं है। अब आगे अगर हम लोग बात करें क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की, तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आप लोग एक बार ध्यान से देख लीजिएगा। अभी देखो क्या लिख रखा था कि केवल बेसिक अर्थमेटिक स्किल आएगी, लेकिन ऐसा नहीं है बेटा। देखो यहाँ पे नंबर सिस्टम भी आएगा, फंडामेंटल अर्थमेटिक ऑपरेशंस, साथ ही साथ algebra, geometry, mensuration, trigonometry, statistical chart, सब कुछ आएगा। यानी कि अर्थमेटिक और एडवांस दोनों आपसे पूछे जाएंगे टीयर वन में मैथ्स में, ठीक है ना। जो आपका लास्ट ईयर का सिलेबस था वही सिलेबस इस बार भी है, ठीक है ना। या इस बात को ऐसे भी कह सकते हो जो आपका सीजीएल का सिलेबस है वही सिलेबस आपका यहां पर है। अगर मैं जनरल अवेयरनेस की बात करूं तो इसमें भी सारे सब्जेक्ट्स आप लोगों के आने वाले हैं, कोई भी चेंज आप लोगों का यहां पर नहीं है। अब हम लोग चलते हैं टीयर टू में क्या बदलाव आया है। तो सबसे बड़ा बदलाव आया है वो आया है आपका SSC CHSL के टीयर टू में। अब तक SSC CHSL के टीयर टू में आप लोगों का डिस्क्रिप्टिव एग्जाम होता था, इसमें एक एसे लिखवाया जाता था और एक लेटर लिखवाया जाता था, लेकिन इस बार डिस्क्रिप्टिव हटा दिया गया है। जी हां, बिल्कुल आपने सही सुना, और जो बदलाव है वो कुछ इस तरीके से है। अब टीयर टू में आप लोगों का देखो कैसे आएगा। जैसे सेक्शन वन की बात करूं, मैं टीयर टू की बात कर रहा हूं, यहां पर मैं बात कर रहा हूं दोस्तों आप लोगों से यहां पर टीयर टू के बारे में, ठीक है ना। अगर टीयर टू के बारे में बात करूं तो इसमें एक सेक्शन में, यानी कि पहला सेक्शन होगा जिसमें मैथ्स पूछा जाएगा और आपसे Reasoning पूछी जाएगी, ठीक है ना। इस सेक्शन में 30 क्वेश्चन मैथ्स के आएंगे, 30 क्वेश्चन Reasoning के आएंगे, यानी कि टोटल 60 क्वेश्चन आए आपके। अब एक क्वेश्चन होगा 3 नंबर का, यानी कि टोटल 180 नंबर आप लोगों के यहाँ पे बन गए। और इस सेक्शन के लिए आपको एक घंटे का समय दिया जाएगा। बात समझ में आ गई है? ये टीयर टू का पैटर्न है। अब टीयर टू के पैटर्न में सेक्शन सेकंड की अगर मैं यहाँ पे बात करूं, ये एक ही विंडो पे पेपर होगा, एक ही दिन पेपर होगा, दो घंटे पंद्रह मिनट का, है ना। पहला सेक्शन मैथ्स Reasoning तीस तीस question, each question three marks, one eighty marks, clear. Section two में आपका क्या होने वाला है यहाँ पर, English लैंग्वेज के चालीस क्वेश्चन, एक क्वेश्चन तीन नंबर का, एक सौ बीस नंबर की English हो गया आपकी। जनरल अवेयरनेस के आप लोगों के ट्वेंटी क्वेश्चन, एक क्वेश्चन तीन नंबर का, यानी कि साठ यानी कि 180 नंबर टोटल आप लोगों के बन गए, यानी कि 60 क्वेश्चन और 180 नंबर बन गए, ठीक है ना। अब इसी में टीयर टू में जो तीसरा सेक्शन आप लोगों का होगा वो होगा आपका कंप्यूटर नॉलेज भी ऐड कर दिया गया है। बिल्कुल सही सुना आपने, कंप्यूटर को ऐड कर दिया गया है, जिसके 15 क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन 3 नंबर का, यानी कि 45 नंबर का कंप्यूटर आएगा, जिसे आप लोगों को 15 मिनट में करना होगा और यहां पे इसको 1 घंटे में करना होगा। यानी दोस्तों यहां पर क्या क्लियरिटी हुई है, टीयर टू का आपका जो एग्जाम है वो आप लोगों का 2 घंटे 15 मिनट का होगा। पहले सेक्शन के लिए आपको 1 घंटे का समय मिलेगा और 60 क्वेश्चन आपको करने होंगे, 60 मिनट में 60 क्वेश्चन, 30 मैथ्स के 30 Reasoning के, ठीक है। अब देखो सेक्शन टू में आप लोगों को 60 क्वेश्चन करने होंगे, 40 English के और 20 जीएस के, यानी कि 60 क्वेश्चन और 60 मिनट में करने होंगे। देखो यहां पर थोड़ा आपको जल्दी करने पड़ेंगे 60 क्वेश्चन। क्यों करने पड़ेंगे? क्योंकि आपको एक घंटे से ज्यादा समय नहीं मिलेगा और एक घंटे में 60 क्वेश्चन मैथ्स Reasoning करने के लिए आपको स्पीड बहुत अच्छी रखनी पड़ेगी, जबकि एक घंटे में 40 English और 20 जीएस आप समय से पहले खत्म कर दोगे, मुझे पूरा पूरा पता है आपका, ठीक है ना। और कंप्यूटर के 15 क्वेश्चन के लिए 15 मिनट मिलेगी, ये भी आप लोग इजीली कर सकते हो। इनके तो नंबर जुड़ेंगे आप लोगों के, यानी कि 180 180, तो टोटल 360 नंबर ये तो आपके बनेंगे, ठीक है ना। यहां पर जो कंप्यूटर वाला सेक्शन है ये आप लोगों को केवल और केवल क्वालिफाइंग करना जरूरी है, ठीक है ना। और क्वालिफाइंग की क्या कैटेगरी होनी चाहिए, यानी जनरल कैटेगरी में अगर आप 30% नंबर ले आते हो तो आप पास माने जाओगे। ओबीसी ईडब्ल्यूएस में अगर 25% नंबर ले आते हो तो आप पास माने जाओगे। इसके अलावा जितनी भी कैटेगरी बचती है अगर उनमें आप लोग 20% मार्क्स भी लाते हो तो आप इस सेक्शन में पास माने जाओगे। साथ ही साथ यहां पर सेक्शनल कट ऑफ भी है, यानी कि 30%, 25% और 20% मिनिमम मार्क्स होने जरूरी है। अब दोस्तों आगे बढ़ लेते हैं। अब इसी में टीयर टू में आग, आगे वाला क्या चेंज हुआ है, अब टीयर टू में जो नेक्स्ट चेंज हुआ है आप लोगों का, यहां पर स्किल टेस्ट यानी कि टाइपिंग टेस्ट मॉड्यूल को भी ऐड कर दिया गया है, जिसमें अगर आप लोग डीईओ के पोस्ट के लिए अप्लाई करते हो तो यहां पर आपको 15 मिनट टाइपिंग करनी होगी और यहां पर टाइपिंग की जो आप लोगों की स्पीड रहती है लगभग 27 वर्ड पर मिनट की स्पीड होनी जरूरी है। और अगर आप लोग एलडीसी और जीएसए की पोस्ट, पोस्ट के लिए अप्लाई करते हो तो यहां पे 10 मिनट टाइपिंग करनी होती, करनी होगी और इसमें आपकी स्पीड रहती है 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड होनी जरूरी है। यह भी आप लोगों का टीयर टू का ही पार्ट है। और जो बच्चा यहां पर जो रिटर्न एग्जाम को क्वालिफाइंग करेगा उसी के बाद टाइपिंग टेस्ट आप लोगों का होगा, ठीक है ना। ठीक है बेटा, यहां पे समझ में आ गई। साथ ही साथ अगर निगेटिव मार्किंग की बात करूं, यहां पर एक सही क्वेश्चंस को करने के लिए आपको 3 नंबर मिलेंगे, लेकिन गलत आंसर के लिए आपका 1 नंबर कट कर लिया जाएगा। यानी कि इस वाले केस में one by third negative marking है, जिसको मैं कह सकता हूं यानी कि 33.33% निगेटिव मार्किंग आप लोगों के यहां पर रखी गई है टीयर टू के लिए, जबकि टीयर वन में आपको पता था 25% निगेटिव मार्किंग थी, ठीक है ना। वहां पे one four, one by fourth थी, हर सही सवाल के लिए दो नंबर, गलत के लिए 0.5, यहां पर सही नंबर के लिए, सही क्वेश्चंस के लिए तीन नंबर, गलत के लिए आप लोगों का एक नंबर काट लिया जाएगा, ठीक है ना। अब आगे देख लेते हैं आगे और क्या चेंज है आप लोगों का। अगर हम लोग यहां पर सिलेबस के बारे में बात करें टीयर टू के, तो सिलेबस सबसे पहले मैथ्स के बारे में बात कर लेते हैं। देखो मैथ्स में क्या चेंज आया है वो मैं आपको बताता हूं। नंबर सिस्टम टीयर वन में भी आएगा, यहां पर भी आएगा। फंडामेंटल अरिथमेटिकल ऑपरेशंस टीयर वन में भी है, यहां पर भी है। अलजेब्रा, ज्योमेट्री, मेंसुरेशन, ट्रिग्नोमेट्री यहां पर भी है, टीयर वन में भी। लेकिन जो बड़ा चेंज है वो स्टैटिक्स है और प्रोबेबिलिटी। जी हां बिल्कुल, स्टैटिक्स और प्रोबेबिलिटी को टीयर टू में ऐड कर दिया गया है। जैसा कि SSC CGL में आप लोगों के टीयर टू में स्टैटिक्स और प्रोबेबिलिटी को ऐड किया गया था, उसी के अनुसार सीएचएसएल में भी इसको ऐड कर दिया गया है। यह आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ा चेंज है, इन दोनों टॉपिक को आप लोगों को करना ही पड़ेगा। अब आगे देख लेते हैं बाकी के सिलेबस की अगर मैं बात करूं, जैसे कि Reasoning एंड जनरल इंटेलिजेंस, यहां पर कोई चेंज आप लोगों का नहीं हुआ है, ठीक है ना। अब आगे देख लेते हैं, अगर English लैंग्वेज की बात करूं तो English लैंग्वेज में कोई भी चेंज नहीं है, जो लास्ट ईयर सिलेबस था वही इस बार भी होगा। अब आगे की अगर हम लोग बात करें जनरल अवेयरनेस, यहां पर भी बेटा आप लोगों का कोई भी चेंज नहीं है, ठीक है ना। अब देखो, अब अगर हम लोग यहां पर बात करें मोड ऑफ सिलेक्शन, ठीक है ना, हाँ साथ ही साथ आप कंप्यूटर का सिलेबस भी देख लीजिएगा, है ना। सेक्शन थ्री का पेपर वन में कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी का टेस्ट होगा, जो कि क्वालिफाइंग होगा नेचर में, यानी कि क्वालिफाइंग एग्जाम है आप लोग का, जिसमें पंद्रह क्वेश्चन आएंगे, पैंतालीस नंबर के आएंगे, ठीक है ना। ये आपको केवल क्वालिफाइंग करना पड़ेगा। और कंप्यूटर का सिलेबस कुछ इस तरीके से है, कंप्यूटर बेसिक है, सॉफ्टवेयर है, working with internet and emails है, basics of networking and cyber security, ये चार चैप्टर आप लोगों को कंप्यूटर के करने ही पड़ेंगे, ठीक है ना। अब आगे देख लेते हैं यहाँ पर, अब मोड ऑफ सिलेक्शन के बारे में बात करो, देखो तो यहां पर mode of selection general category के लिए तीस परसेंट नंबर लाने जरूरी है, ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए पच्चीस परसेंट नंबर लाने जरूरी है और ऑल अदर कैटेगरीज के लिए बीस परसेंट मार्क्स लाने जरूरी है। यह आप लोगों की सेक्शनल कट ऑफ है। साथ ही साथ जो बच्चा टीयर वन में इन सेक्शनल कट ऑफ को क्वालिफाइंग करेगा, उसके बाद एक मेरिट बनेगी आप लोगों की, उसको भी क्वालिफाइंग करेगा, वो बच्चा टीयर टू के लिए अपीयर होगा, ठीक है ना। ये बात सीधी सीधी आपको यहां पर लिखी गई है कि tier two examination will be conducted for all the candidates qualified in tier one.
ऑलराइट, क्लियर हो गया। In tier two all the candidates will be required to appear in all three sections, ठीक है ना, यानी कि टीयर टू में कैंडिडेट्स को तीनों सेक्शन में अपीयर होना जरूरी है। पहला मैथ्स और Reasoning, दूसरा English और जीएस, और तीसरा जो सेक्शन बनता है आप लोगों का कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट। तो ये था बड़ा बदलाव। तो इस बदलाव के साथ हम आप लोगों के लिए लेकर आ रहे हैं एक नया प्लान जो आप लोगों के लिए स्टार्ट हो रहा है आने वाले सोमवार से। तो अपनी तैयारी और सरकारी नौकरी पक्की करने के लिए अपने परिवार result guru 2.0 के साथ जुड़ना मत भूलिएगा।